आज हम बताने वाले हैं एक ऐसा ही शिव मंदिर जिसे देखकर वैज्ञानी भी हैरान है क्योंकि ऐसा कुछ बनाना तो आज किस विक्सित विज्ञान से भी परे है यह मंदिस्थित है और रंगाबाद महराष्टर में और इसे कहते हैं कैलाश मंदिर इस मंदिर ने वैज्ञानकों को इस कदर हैरान करके रखा हुआ है कि इस पर वैज्ञानकों की अलग अलग राय है कुछ वैज्ञानिक इसे 1900 साल पुराना मानते हैं और कुछ तो 6000 साल से भी पुराना सबसे जादा हराने वाली बात यह है कि इस मंदिर को इटों और पत्थरों को जोड़ कर नहीं बनाया गया सिर्फ एक ही पत्थर को तोड़ कर बनाया गया है इसलिए इसे कब बनाया गया इसका जवाब देना लगभग असंभव है क्योंकि इसमें ऐसी कोई भी चीज का इस्तिमाल नहीं किया गया जिससे हम पता लगा सकें कि ये कब बना और इसे जिस पत्थर की खुदाई से बनाया गया उसकी कारबन डेटिंग तो इस मंदिर से भी पुरानी होगी यहां पर ऐसा माना जाता है कि इस मंदिर को बनाने में लगभग 18 साल का वक्त लगा लेकिन वेक्यान को कमानना है कि इस 100 फुट उचे मंदिर को आज की तकनीक से भी 18 साल में बनाना असंभव है इससे भी जादा अजीब तो यह है कि इस मंदिर को नीचे से उपर नहीं बलकि उपर से नीचे की तरफ बनाया गया है जैसे खुदाई की जाती है अगर इसे खुदाई से बनाया भी गया होगा तो इसमें से 5 लाख टन पत्थर निकले होंगे अगर एक आदमी रोज 12 घंटे काम करके भी इसे 18 साल में बनाने की कुश्च करता तो उसे हर रोज 150 टन पत्थर हटाने पड़ते जो की पूरी तरह से असंभव था अगर यही हमने आज की तकनीक से भी बनाना हो तो हम इसे 18 साल में नहीं बना सकते क्योंकि इस मंदिर को सिर्फ खुदाई करके ही नहीं बलकि हलके आजारों से बनाना पड़ेगा वैग्यानिकों का भी मानना है कि इसे 200 साल से कम में बनाना उस समय के हिसाब से असंभव था हमारे वेदों में एक ऐसे ही अस्तर के बारे में बताया गया है जिसके इस्तिमाल से इसे बनाया जा सकता है इस अस्त्र का नाम था बौमस्त्रा और इसके इस्तेमाल से पत्थर को भी भाप बनाया जा सकता था और हो सकता है कि इसके इस्तेमाल से इस मंदिर को बनाया गया हो इस मंदिर में एक रहसे और शुपा हुआ है और वो है इस मंदर के नीचे जाती हुई गुफाएं दरशल साल 1876 को इंगलेंड की एक स्पिर्चुलिस्ट एमा हेंड्रिक ने एक किताब लिखी जिसमें उन्होंने अपने अनुभव बताए जिसमें उन्होंने बताया कि उन्होंने कैलाश मंदिर के नीचे बनी गुफाओं का भी मुआइना किया और एक ऐसे ब्रिटिश शक्स से भी मिले जो इस गुफा के नीचे तक जा चुका था और उसने बताया कि जब वो इन संक्री गुफाओं में से नीचे गया तो उसने एक खुला सा मंदिर पाया जिसमें उसने साथ लोगों से मुलाकात की और उन साथ लोगों में से एक धुंदला सा दिखाई दे रहा था क्योंकि वो कभी होता और कभी गायब इस किताब के छपने के बाद कई वैग्यानकों ने इन गुफाओं में खोजबीन करने की कोशिश की लेकिन उसके बाद इन गुफाओं को सरकारी तोर पर ही बंद कर दिया गया और आज भी इन गुफाओं को बंद ही रखा गया है तो आखिर ऐसा क्या है इन गुफाओं में जो आज भी इसकी खोजबीन पर रोक लगाई गई है हमें कैलाश मंदिर से इस बात का पूरा सबूत मिलता है कि हमारी प्राचीन विज्ञान आज की विज्ञान से कहीं जादा विक्सित थी और शायद इस मंदिर की गुफाओं से कोई और हैसे में चीज भी मिल जाए क्योंकि हमारे धर्म में कहा जाता है कि शिव के सबूत तो हम हर जगे ढूंड सकते हैं बस उसे देखने के लिए हमारे मन में भी शिव होने चाहिए